आज के प्रेस वार्ता में उपस्थित हमारे छत्तीसगढ़ सरकार के डिप्टी सीएम और ऊर्जावान गृह मंत्री श्री विजय शर्मा जी, हमारे मीडिया प्रभारी पंकज झा जी और सभी मीडिया के साथीगण, आप सभी का स्वागत है। आज हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से हमारी सौजन्य मुलाकात हुई और हमने उनको उनके जन सेवा के शानदार तेईस साल आज पूरे हुए। सात अक्टूबर दो हज़ार एक को वो पहली बार गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए थे और मुख्यमंत्री के रूप में और प्रधानमंत्री के रूप में आज उनके शानदार तेईस साल पूरे हुए हैं। तो इसके उपलक्ष्य में उनको हमने बधाई दी उनके शानदार तेईस साल पूरे होने पर, और उनसे छत्तीसगढ़ के जो हालात हैं उनके विषय में अवगत कराया, जो वहाँ पर मोदी की गारंटी को पूरा करने का सरकार के द्वारा प्रयास हो रहा है वो सबसे उनको अवगत कराया और भावी जो योजनाएं हैं छत्तीसगढ़ वो सबसे उनको अवगत कराया। और आज जो नक्सल प्रभावित प्रदेश हैं और नक्सल समस्या से एक समीक्षा बैठक का भी आयोजन था यहाँ पर हमारे देश के यशस्वी गृह मंत्री श्री अमित शाह जी की अध्यक्षता में, जिसमें नक्सल प्रभावित प्रदेशों के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, वहाँ के सी एस, डी जी पी और अधिकारी और हमारे केंद्रीय मंत्रीगण, केंद्रीय सचिव सभी उपस्थित थे और अच्छी समीक्षा हुई है। और उसमें जो हम लोगों ने नौ महीने में नक्सलवाद के साथ लड़ाई लड़ी है, डबल इंजन की सरकार का भी लाभ मिला है और नौ महीने के अंदर ही आ, अनेक मुठभेड़ हुए हैं, जिसमें से एक सौ चौरानवे नक्सली मारे गए हैं हमारे सुरक्षा बलों के द्वारा। और लगातार हमारे सुरक्षा बल और अधिकारी साहस दिखा रहे हैं, तो उनका बहुत बहुत उनको बधाई देते हैं, उनके साहस को नमन करते हैं। और नौ महीने के अंदर में आठ सौ एक नक्सलियों की गिरफ्तारी हुई है और सात सौ बयालीस नक्सलियों ने आत्मसमर्पण किया है। हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि जो आत्मसमर्पण कर रहे हैं उनके साथ भी अच्छा से अच्छा उनको सुविधा दें और हमारे गृह मंत्री जी और डिप्टी सीएम बैठे हुए हैं विजय शर्मा जी, ये कई जगह जा रहे हैं। असम भी गए थे कि पुनर्वास नीति वहाँ की कैसी है, कैसे उनको अच्छा से अच्छा सुविधा दे सकते हैं, तो इस पर भी आ, मतलब हम लोग अवगत कराए हैं और लगातार प्रयास कर रहे हैं कि आ, मतलब जो नक्सली हैं वो गोलीबारी की भाषा को छोड़ के आत्मसमर्पण करें और विकास की मुख्यधारा से जुड़ें। तो उनको प्रधानमंत्री आवास से लेकर अभी दो दिन पहले ही हम बीजापुर गए थे और वहाँ पर सत्तर लोगों को नियुक्ति पत्र दे के आए हैं जो नक्सल पीड़ित परिवार के थे, उनको नौकरी लगाए हैं। इसके पहले भी कुछ लोगों को नौकरी दिए हैं। तो लगातार सरकार उनके साथ क्या अच्छा से अच्छा कर सकती है उसका प्रयास हमारी सरकार कर रही है।